चलिए दोस्तों, अब हम लोग आज के क्लास में सिखेंगे कि हम लोग फैन का सर्विसिंग ऐसे करते हैं तो फैन का सर्विसिंग बहुत ही आसान है, हम लोग इसको घर में भी सर्विसिंग कर सकते हैं उसके लिए क्या करना होगा फैन को उतार लेना है उसको क्लेंप को उपर हम लोग ऐसे करके होल्ड कर लेंगे ताकि हमको सर्विसिंग करने में आसानी हो उसके बाद हम लोग क्या करेंगे सबसे पहले ही जो कोयल है इसको जैसे है सर्विसिंग में हम लोग इसको ऐसे ही रहने मेरा दैसरा भी क्लिए यहां की मेरा कोयल क्या हुआ इससे क्लिवे है देख सकते हैं इसम्लों अलग कर कदेए अब हमारा यहां पर देख सकते हैं bearing लगा हुआ है bearing के उपर एक plastic का वासर है उसके उपर हमारा क्या है spring है जिसके उपर हमारा क्या होता यह spindle इसका जाके बैठता है तो हम लोग इसको जब servicing करेंगे तो क्या करेंगे इसको थोड़ा सा एक हलका सा पेचका पतला सा लेंगे और wood के सायता से wooden hammer जो हमारा millet होता है उससे ठौकते हुए हम लोग क्या करेंगे इसको हम लोग बाहर निकाल लेंगे aluminium का होता है तोटने का डर रहेगा इसलिए इसको हम लोग आसानी से थोड़ा सा निकालेंगे इसको जब निकाल जाएगा उसके बाद हम लोग इसको diesel में दो देंगे उसके बाद फिर से हम लोग इसको क्या करेंगे grease को लगा देंगे इस तरह से हम लोग इसको servicing कर सकते हैं उसके बाद अगर इसके उपर वाले हिस्से का जो और एक bearing होता है जो हमारा कहां पे होता है यहां पे होता है अगर हमको इसको servicing करना होगा तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा इसको खोलना पड़ेगा यह जब हम लोग यहां पे खोल देंगे इसको खोलने के बाद हम लोग उसको servicing कर सकते हैं तो चलिए अगर हमारा information जो इसमें दिये आपके लिए यूजफुल रहा है तो हमारे चैनल के साथ जुड़ने के लिए इसमें लीचे जो सब्सक्राइब बटन रेट कलर का लिखा हुआ वहां से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे चैनल के साथ जुड़ जाए चलिए आज के लिए बस इ अन्यवार, thank you.